जी नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है मेरे चैनल AJ Aquarium में। तो सबसे पहले समय ना ख़राब करते हुए हम अपने टैंक की लाइट जो है उसको ऑन कर लेते हैं, ठीक है। जिसको ये चीज़ समझ में नहीं आई है वो हमारी ऑटोमेटिक aquarium लाइट वाली वीडियो जो है उसको जा कर के देख सकता है। प्लस ये एक कस्टमाइज्ड WRGB light है जिसको आप अपने हिसाब से कलर कोडिंग, साइज़, शेप किसी भी तरीके से कस्टमाइज़ करवा सकते हो Green Aqua के थ्रू। उसके ऊपर भी हमने वीडियो डाला था, वो आप देख सकते हो। बाकी उसका कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन आपको डिस्क्रिप्शन में जो है वो मिल जाएगा। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि आज जो है हम बात करने वाले हैं ये ब्यूटीफुल सी चीज़ Driftwood के बारे में। आ, बाकी थोड़ी सी जो ये पर्टिकुलर वीडियो है थोड़ी सी ये लेट है। टेक्निकली मैंने इस पर्टिकुलर वीडियो को वैसे लास्ट वाली वीडियो के साथ ही जो है शूट कर लिया था, लेकिन due to some technical issue समझ लो या मेरी गलती समझ लो, वो वीडियो डिलीट हो गया unfortunately. But here I am back, बिना आप लोगों का टाइम ज़्यादा ख़राब करते हुए। उससे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा aquarium प्लांट्स के बारे में। तो अगर आपको aquarium प्लांट्स अच्छे लगते हैं, प्लस आप घर बैठे बैठे फिशेस की डिलीवरी जो है चाहते हैं और अच्छी क्वालिटी के प्लांट्स चाहते हैं विद अ गुड डिस्काउंट, तो Bunnycart डॉट कॉम जो है वो आप लोगों को ट्राई करना चाहिए। एंड वहाँ पे ऑलरेडी ऑफर्स जो है काफ़ी अच्छे चलते रहते हैं, गुड कस्टमर सपोर्ट है। उसके अलावा आपको एडिशनल डिस्काउंट जो है वो मिलेगा अगर आप मेरे लिंक के थ्रू जो है जाते हैं, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में सबसे ऊपर मिल जाएगा, साथ ही मैं पिन कमेंट में भी डाल दूँगा। चलिए वीडियो पे वापस आते हैं। तो गाइज़ बहुत से लोगों का क्वेश्चन चल रहा था, बाकी एक भाई काफ़ी टाइम से जो है पूछ रहे थे। तो वैसे मैंने बहुत टाइम पहले एक वीडियो डाला था Driftwood से रिलेटेड, तो ये बड़ी वाली रख के छोटी वाली उठा लेता हूँ। पिछले वाले मैंने बड़ी वाली लेके बनाई थी, easy to you know handle and explain. तो यहाँ पर मैं इस तरीके की बात करने वाला हूँ कि अगर आपको वेल प्रिपेयर्ड Driftwood चाहिए तो आप कहाँ से जो है ले सकते हैं, या फिर अगर आप खुद अपना बनाना चाहते हैं तो आप उसको कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं, डिसइनफेक्ट जो है कर सकते हैं। तो काफ़ी सारे मेथड हैं यहाँ पे बेसिकली। तो सबसे पहले मैं सबसे बेसिक मेथड की जो है यहाँ पे बात करूँगा। तो सबसे बेसिक मेथड है, अगर आप मान लो खुद वुड प्रिपेयर ख़रीद के ला के करते हो, या फिर आपको कहीं पे मिल जाती है, या फिर आप कोस्टल एरिया के आसपास रहते हो जहाँ पे काफ़ी सारी मिल जाती हैं, तो वहाँ पे आपको इसको प्रिपेयर करने के लिए बॉइलिंग मेथड जो है आप यूज़ कर सकते हो। तो अगर आपके पास मान लो इतनी बड़ी वुड है कि जिसको आप सेम टाइम पे किसी बड़े बर्तन में नहीं कर सकते, तो one by one half side dip करके भी इसको किया जा सकता है। वंस डिसइनफेक्टेंट वाला काम जो है वो अगर ख़त्म हो जाता है बॉइलिंग वाला, जो कि मतलब सबसे बेसिक मेथड है, और अगर वो ज़्यादा गंदी नहीं है वो, तो वो उससे डिसइनफेक्ट जो है अच्छी तरीके से हो जाती है। बॉइलिंग से बैक्टीरिया मर जाते हैं, तो आप लोगों को पता ही होगा। उसके बाद सेकंड स्टेप आता है, अगर आप उससे ज़्यादा करना चाहते हो, थोड़ा सा पैसा भी इन्वेस्ट करना चाहते हो apart from the regular Driftwood जो आप खुद लेकर के आए हो ख़रीद के या फिर ढूंढ के कैसे भी, तो एप्सम सॉल्ट यूज़ जो है आप कर सकते हो बॉइलिंग के साथ साथ। तो एप्सम सॉल्ट जो है वो आप लोगों को पता होगा, फ़िश वगैरह को भी क्योर करने का काम आता है, aquarium सॉल्ट जो होता है वो भी, तो वो भी आप पानी में ऐड कर सकते हो, उससे एक एडिशनल स्टेप जो है वो हो जाता है।
आपको लगता है बहुत ही गंदी है, पैथोजेंस हो सकते हैं, या फिर आपको कुछ ज़्यादा ही मतलब जो है इस तरह के बंदे हो, थोड़ा सा ज़्यादा वहम करते हो कुछ भी है, तो उस पर्टिकुलर केस में आप ब्लीच का भी थोड़ा सा यूज़ जो है कर सकते हो। लेकिन उसके बाद प्रॉब्लम ये आ जाती है when we talk about bleach, तो वो एक तरीके से केमिकल बेस्ड मेथड हो जाता है। वहाँ पे आपको फिर इसको बाद में दोबारा कई बार बॉईल करना पड़ेगा, बहुत बार वाटर चेंज करना पड़ेगा, प्लस साथ में एंटी क्लोरीन की कॉस्ट भी इन्वॉल्व हो जाएगी क्योंकि ब्लीच के इफेक्ट को न्यूट्रलाइज करने के लिए। तो ये कुछ मेथड्स हैं जिनसे आप अपने वुड को ट्रीट कर सकते हो। वंस दैट इज़ डन, उसके बाद भी काम आपका ख़त्म नहीं होता। वुड को प्रिपेयर करने के लिए आपको काफ़ी बार जो है इसको एक तो डुबो के रखना पड़ता है, नहीं तो अदरवाइज़ ये क्या होगा, जब आप इसको टैंक के अंदर डालेंगे तो स्पेसिफिकली ये जो बेस वाला पोर्शन होता है नीचे वाला, ये अगर अच्छी तरीके से सोक्ड यानी कि पानी के अंदर डूबा हुआ कई दिनों से नहीं रहा है तो इसमें एयर जो है वो थोड़ी बहुत रह जाती है। तो बुयोन्सी, बुयोन्सी जिसको कहते हैं, हो सकता है I may be wrong, मतलब buoyancy force something like that होता है, उसकी वजह से Driftwood आपके ऊपर आ जाएगी और आपका सेटअप बार बार ख़राब होता रहेगा। तो उससे बचने के लिए आपने इसको कई दिनों तक एक बकेट के अंदर जो है डुबो करके रखना है। अगेन सेम थिंग, अगर वुड आपकी बड़ी है और ब्रांचेस जो है वो ऐसी हैं कि मतलब वुड पूरी नहीं डूब पा रही, तो भी आपको ध्यान रखना है कि जो आपका ये बेस वाला पोर्शन है सबसे पहले इसको आपने डुबो के रखना है सबसे ज़्यादा टाइम तक। और इसको डुबो के रखने के लिए मान लो अगर बार बार ऊपर आ भी रहा है तो आप स्टोन का यूज़ कर सकते हैं। आप इसके ऊपर भारी सा पेबल रखेंगे तो ये ऊपर नहीं आएगा। इनफैक्ट बहुत बार ऐसा भी देखा गया है कि बकेट के अंदर डूब जाता है बट इसमें पानी ज़्यादा होता है। हमारे अगर बड़े टैंक्स की मैं बात करूँ तो वही ब्योंस फोर्स जो होती है उसकी वजह से फिर ऊपर आती है। तो कुछ दिनों तक रफली हफ्ता भर आप इसको वंस इट इज़ प्रिपेयर्ड, जब ये कलर वलर छोड़ना बंद कर दे तो तब आप टैंक के अंदर भी कुछ दिन तक स्टोन को रख सकते हैं। रफली हफ्ते के बाद स्टोन हटा देंगे, सब कुछ सेट हो जाएगा। बहुत बार कलर छोड़ती है, कलर छोड़ती रहती है, छोड़ती रहती है, छोड़ती रहती है, तो you have to be patient. आपको बहुत बार इसको जो है मतलब प्रिपेयर करने के लिए पानी चेंज करते रहना पड़ेगा, ये कलर छोड़ती रहेगी, छोड़ती रहेगी। उसके बाद टैंक के अंदर जब आप इसको डालेंगे, मान लो स्टोन वोन रख दिया आपने, सब कुछ सेट कर दिया, उसके बाद एक इशू और आता है, बहुत से लोग फेस करते हैं। एक तो थोड़ा सा पानी के अंदर टिंट जो है वो आ जाता है, तो उस टिंट से कैसे बचेंगे उसके बारे में बताऊंगा। बट हाँ, टिंट मतलब वही थोड़ा सा एक शेड आ जाता है ब्राउनिश, और स्पेसिफिकली अगर वो ठीक से बाहर ट्रीट नहीं हुई तो वो बिल्कुल छोड़ेगी टिंट थोड़ा बहुत टैंक के अंदर जाने के बाद भी। उसको ठीक करने के लिए दो तीन चीज़ें हैं। इंपोर्टेड ब्रांड्स के अंदर आप जाएंगे तो सीकेम प्यूरिजन जो है वो सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, क्योंकि सीकेम प्यूरिजन जो है वो कंपनी रिकमेंड करती है, प्लांटेड टैंक्स के अंदर भी डाला जा सकता है। और बहुत से प्रोडक्ट ऐसे हैं जो टेंट को कम करते हैं, जैसे कि एक्टिवेटेड कार्बन हो गया, बट हम उसे प्लांटेड टैंक में यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि वो फर्टिलाइज़र और बाकी के न्यूट्रिएंट्स भी एब्जॉर्ब कर लेता है या फिर मेडिसिन भी एब्जॉर्ब कर लेता है, जो कि फिश टैंक के लिए, फिशेस और प्लांट के लिए ज़रूरी होते हैं फर्टिलाइज़र। एंड अगर आप नया टैंक सेटअप कर रहे हैं तो आप फर्टिलाइज़र ज़्यादा डालते हैं, देन आप मेडिसिन डालते हैं, वो सारा वो एब्जॉर्ब कर लेगा। इसके अलावा एक और कंपनी है OZPOLISH icanaquarium से, जो है मैंने आप लोगों को लास्ट टाइम बायोक्योर प्रोडक्ट बताया था, उनका भी प्योरिटी एक प्रोडक्ट आता है जो कि सीकेम प्योरिजन से थोड़ा सा सस्ता है, सेम काम करता है, आप उसको भी जो है यूज़ कर सकते हैं, icanaquarium से ले सकते हैं। That is a made in India product.
चलो ये सारी बात ख़त्म हो जाती है। उसके बाद एक और प्रॉब्लम आती है, बहुत से लोगों की कंप्लेंट रहती है कि सर हमारे Driftwood के ऊपर ना कुछ सफ़ेद सफ़ेद सा जेली टाइप सा जो है वो जम गया है एंड अब हम क्या करें, कहीं वो हार्मफुल तो नहीं है, कुछ नहीं। तो मैं बता दूँ वो हार्मफुल नहीं होता है, वो बस हाँ देखने में थोड़ा सा आपको अजीब लग सकता है। वैसे तो it's part of a natural ecosystem, तो कोई इशू नहीं है। वो जस्ट माइक्रो ऑर्गेनिजम्स या फिर बैक्टीरिया की लेयर होती है जिसे कि फ़िशेस कंज्यूम करती हैं, श्रिम्प्स कंज्यूम करते हैं। देन स्पेसिफिकली वो बहुत अच्छा होता है नए पैदा हुए फ़िश के बच्चों के लिए। फ़िश फ्राइज जो होते हैं, planted tank, heavily planted tank के अंदर जनरली आपने देखा होगा एंजल फिशेस ब्रीड कर लेती हैं, ये तो एग लेइंग वाली हो गई, बट इसमें आपकी गपीज़ हो गई, प्लेटीज़ हो गई, मॉलीज़ हो गई, सॉटेल्स हो गई, ये डायरेक्टली ऑफ स्प्रिंग्स यानी कि बच्चों को जो है बर्थ देते हैं। तो वो बच्चे जो है वो रेडी टू ईट होते हैं एंड वो डायरेक्टली इन ऐसी चीज़ों को जो है खा सकते हैं जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आपके Driftwood के ऊपर, डेकोरेशंस के ऊपर या प्लांट लीव्स के ऊपर जो है पैदा हुए हुए होते हैं, उनको वो लोग खा लेते हैं। तो हार्मफुल नहीं है, बट स्टिल आप साफ़ करना चाहो तो Driftwood को दोबारा निकाल के साफ़ करके वापस डाल सकते हो। टैंक के अंदर भी अगर आप उसे हाथ से भी ऐसा रब करके या खींच लोगे थोड़ा बहुत तो वो खिंच जाता है, सच कोई इशू नहीं है। तो ये सारी हो गई प्रिपरेशन की बातें एंड uh, मतलब कैसे सेटअप करना है, टेंट कैसे हटाना है और पानी में अगर कलर छोड़ रही है वो उसको कैसे करना है, डुबाना कैसे है, सब कुछ हो गया, सॉर्टेड हो गया। अब बात आती है आप लोगों की सबसे मेन, बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिसमें मैं भी अपने आप को शामिल कर सकता हूँ कि मतलब बहुत ज़्यादा टाइम जो है स्पेंड नहीं करना चाहते, लेकिन हाँ you do care for your tank and you do care for your hobby, you do care for your fishes. तो उस केस में मैंने बहुत पहले एक वीडियो बनाई थी अनिल aquarium के बारे में, तो वो सबके लिए तो ये चीज़ नहीं है, बट हाँ जो लोग दिल्ली एनसीआर एरिया के अंदर रहते हैं वो उस चीज़ का बेनिफिट उठा सकते हैं, और स्पेसिफिकली जो वेस्ट दिल्ली में रहते हैं क्योंकि उनकी शॉप यहीं पर है। तो अगर आप एक स्पेसिफिक, आपके पास कोई पिक्चर है, आप इस तरह की Driftwood चाहते हैं, या फिर आपके पास एक स्पेसिफिक साइज़ है जिस तरीके की आप Driftwood चाहते हैं, और आप चाहें कि वो बंदा कोई आपके लिए प्रिपेयर करके रखे so that you can just go to the shop, क्योंकि जनरली Driftwood ऐसे ड्राई फॉर्म में ही आपको मिलती हैं केजी के हिसाब से या फिर साइज़ के हिसाब से। तो वो बंदा आपके लिए ये सारा काम करके रखेगा, डिसइनफेक्ट करके रखेगा, देन पानी में डुबो के रखेगा सो दैट वो फ्लोट ना करे aquarium में और बाकी चीज़ें ना हो। तो आप उनको एडवांस पेमेंट करके ये सारी प्रिपरेशन करवा सकते हैं and later you can go to the shop and just pick your stuff. बाकी वो वहाँ पे आपको होलसेल पे फिशेस वगैरह बहुत मिलती हैं, शॉर्ट्स भी मैं डालता रहता हूँ उनके फ़ोन नंबर के साथ, व्हेन जब भी कोई नया स्टॉक आता है या कोई छोटी वीडियो भी मैं डाल देता हूँ। तो ये है एक आप काम जो है कर सकते हैं। बाकी Driftwood के बारे में और कोई स्पेसिफिक क्वेश्चन हो तो डेफिनेटली आप कमेंट बॉक्स में डालिए। इसके अलावा किसी और पर्टिकुलर टॉपिक के ऊपर आपको वीडियो चाहिए वो बताइए। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में ज़्यादा कुछ था नहीं तो मैं आप लोगों को ज़्यादा टाइम जो है वो नहीं लूँगा, और आगे जो है नई वीडियोज़ आती रहेंगी। एंड हमारा जो सेकंड चैनल है उस पर 900 प्लस सब्सक्राइबर जो है हो चुके हैं, तो like hardly few subscribers left, like 80 to 90, वो भी आप फटाफट जो है कंप्लीट करा दीजिए। AJ Aquarium शॉर्ट्स के नाम से चैनल है, लिंक उसका भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड हज़ार जैसे ही पूरे होंगे तो हम उसको भी मोनेटाइज जो है वो करवा पाएंगे। So that's all.
इन्फॉर्मेशन जो है वो इतनी थी इस पर्टिकुलर वीडियो में, बाकी हम बाद में बात करेंगे। कुछ और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप बताना, या मैंने कुछ मिस कर दिया तो बताना। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट हमारा Instagram, फेसबुक, Twitter जो है उसका सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, including the Bunnycart discount link. तो do check it out and जाके सब्सक्राइब कर लेना, फॉलो कर लेना, सो दैट जिन लोगों को नोटिफिकेशंस नहीं मिलती वहाँ पे मैं टाइम टू टाइम अपडेट जो है वो डालता रहता हूँ। That's it. Information अच्छी लगी हो तो do subscribe the channel, like the video and share as well. Thank you so much for watching and have a nice day.